जय हिंद दोस्तों, Anil sir ITI YouTube channel आपसे का बहुत बहुत स्वागत है। जब आप ITI कर लेते हैं तो आप किसी कंपनी में जॉब के लिए जाते हैं या अप्रेंटिस के लिए जाते हैं, तो इसी दौरान आपसे इंटरव्यू लिया जाता है और इंटरव्यू में कई सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि फिलहाल अभी कई सारी वैकेंसी भी आई हुई है, जैसे कि टेम्पोररी ऑपरेटर का टाटा मोटर में है, L&T में आया हुआ है, ये सब इंटरव्यू बेस्ड आपको यहाँ से सिलेक्शन किया जाएगा। साथ ही नीचे की तरफ जाए तो मारुति सुजुकी का है, नीचे की तरफ कई सारे वैकेंसी ऐसे होते हैं जब आप किसी कंपनी में बस इंटरव्यू बेस्ड आपका सिलेक्शन होता है तो आपको वहां पर इंटरव्यू पास आउट करना पड़ेगा और जो प्रश्न पूछे जाएंगे उसका जवाब देना पड़ेगा। तो आज हम कुछ बेसिक क्वेश्चन देखेंगे कि आपसे जो पूछे जाते हैं उसका जवाब आप क्या दे, दे सकते हैं। हालांकि इंटरव्यू में क्या प्रश्न पूछे जाएंगे वो इंटरव्यूअर ही बता सकता है, क्योंकि वो उस समय के अनुसार पूछा जाएगा। लेकिन हम जानने की कोशिश करेंगे कि आपको ये सवाल जो है उसका जवाब आप कैसे देंगे। लेकिन सबसे पहले एक बात ध्यान रखिए कि आपको एक Resume बनवा लेना है इंटरव्यू में जाने पहले। आप सारा डॉक्यूमेंट्स और Resume लेकर जाइएगा। Resume कैसे बनाना है डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो दे देंगे, वहां से चेकआउट कर लीजिए कि आप अपने Mobile में Resume कैसे बनाएंगे। और ज्यादातर प्रश्न जो होते हैं आपके Resume में से पूछ लिए जाते हैं, तो Resume में वही चीज इंटर करिएगा जिसके बारे में आप जानते हो, या जो कुछ आप इंटर करिएगा उसके बारे में आपके पास जानकारी होना चाहिए। तो चलिए आज के एक प्रश्न देखते हैं जो बहुत सभी से पूछे जाते हैं और बहुत ही जब ये ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पहला प्रश्न ये है कि अपने बारे में बताइए। सबसे पूछा पहला सवाल यही होता है किसी भी इंटरव्यू का, या ITI का हो या डिप्लोमा हो या या कहीं पर भी जाए तो ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसका जवाब आप बहुत ही आसान जवाब में दीजिएगा और इसके नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रीनशॉट रख लीजिए। तो बताइए कि सुप्रभात सर, गुड या गुड मॉर्निंग बोल सकते हैं। सबसे पहले मुझे अपना परिचय देने का अवसर देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम, अपना पूरा नाम लिखिएगा, मेरा बताइएगा, मेरा नाम अनिल कुमार पांडे है, मैं बक्सर बिहार से हूँ, मैं 25 साल का हूँ, मेरे पिताजी एक किसान है और माँ गृहिणी है। पिछले साल मैंने ITI के इलेक्ट्रिशियन ट्रेड की पढ़ाई पूरी की। मैं एक मेहनती व्यक्ति हूँ और मैं कोई भी काम पूरी ईमानदारी से करता हूँ। मेरा लक्ष्य जीवन में एक सफल और आदर्श व्यक्ति बनना है और देश की सेवा करना है। इसके अलावा मुझे प्रेरणादायक किताबें पढ़ने का शौक भी है और मेरे परिचय के बारे में बस इतना ही। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसे कुछ अपना मॉडिफिकेशन अपने अनुसार कर सकते हैं, जैसे कि अपना नाम चेंज कर लीजिए, आपके पिताजी जो करते हैं, या आपने ITI कब किया, या आपने ITI किस स्टेट से किया, आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं और आपका लक्ष्य जीवन में क्या प्राप्त करना है, या आप क्या शौक रखते हैं, वो अपना बदल सकते हैं, ठीक है, अपने अनुसार। लेकिन जो बोलने का तरीका होना चाहिए वो रूडली नहीं होना चाहिए, बहुत ही प्रेम पूर्वक बातें करनी होती है। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं, आगे किस प्रकार के प्रश्न आते हैं। लेकिन ये प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे कि tell me about yourself, अपने बारे में बताइए, ये जरूर पूछे है तो इसको नोट डाउन कर लीजिए।
नेक्स्ट प्रश्न ये होता है कि आपको किस क्षेत्र में रुचि है। मतलब ITI आपने किया तो आपको तो एक क्षेत्र मिल गया है, तो आप कह सकते हैं हमको इलेक्ट्रीशियन में बहुत ही अच्छी रुचि है। आप इलेक्ट्रीशियन से किए हैं तो आप फिटर से किए तो आप कहिए फिटिंग का काम, तो फिटिंग किस तरह का काम आपको पसंद आता है, तो आप इलेक्ट्रीशियन में कह सकते हो कि मुझे वायरिंग में बहुत ही दिलचस्पी है, हम वायरिंग करते हैं, या जो, जो भी इलेक्ट्रीशियन में आपको काम में पसंद है वो आप बता सकते हैं। तो ये तो आपके अंदर है कि आप ये इसका जवाब क्या बताते हैं, लेकिन आप अपना क्षेत्र डिसाइड कर लीजिए जाने के पहले। जिस तरह आपसे प्रश्न पूछा जाए तो आप इसको बता पाए कि आप ITI के इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से हैं या फीटर ट्रेड से हैं, तो उसमें किस क्षेत्र में आपको रुचि रखते हैं, तो उसको बता दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। तो प्रश्न ये पूछा जाता है कि स्कूल टाइम में आपकी अचीवमेंट क्या है। इससे पता चल जाता है कंपनी को कि आपने आगे अपने जीवन में क्या करेंगे और पिछले आप पहले आपने क्या अचीव किया है। तो इससे आप बता सकते हैं कि आपने कोई प्रोजेक्ट बनाया और बहुत ही बेहतरीन था और उस प्रोजेक्ट के बारे में बताया कि मैंने स्कूल टाइम में एक इस तरह का प्रोजेक्ट बनाया था जो बहुत ही सराहनीय भी था, और उस तरह से बताइए। या आप ये भी बता सकते हैं कि आपने एक अवार्ड जीता था, बेस्ट स्टूडेंट का अवार्ड, या आपने भी स्कूल में बहुत अच्छा काम किया, आपने अच्छा प्रोजेक्ट बनाया तो उसके लिए आपको अवार्ड भी दिए गए। इस तरह से आप बता सकते हैं। तो इसको देखिए आपको क्या मिला है। वैसे इसका कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगता है, और आप कोई प्रोजेक्ट भी बनाते हैं तो उसका कोई प्रोजेक्ट मांगेगा नहीं, लेकिन आपका एक एडवांटेजेस इंटरव्यूअर को पता चल जाएगा कि आपने एक स्कूल टाइम पे एक प्रोजेक्ट बनाया, या आप किस प्रकार के छात्र थे स्कूल टाइम पे, क्या अच्छे लर्नर थे या नहीं थे। इसका जवाब आपको अच्छे से बता देना है कि आपने स्कूल टाइम में एक प्रोजेक्ट बनाया जो कि बहुत ही बढ़िया था, या आप स्कूल टाइम में एक बहुत ही कई सारे अवार्ड भी जीते हैं स्कूल टाइम पे, ये आपके लिए सही रहेगा। नेक्स्ट सवाल ये आता है कि आप इस कंपनी के बारे में क्या जानते हैं। ये अधिकांशतः पूछा जाता है ताकि पता चल जाए कि आपके बारे में कि आप इस कंपनी को कितना चाहते हैं, आप इस पे क्यों जाना आना चाहते हैं, तो आपके अंदर कितना क्रेज है, तो ये जरूर पूछा जाता है। तो आपको क्या करना होता है कि आप किसी भी कंपनी में जाइए, चाहे वो टाटा मोटर हो टा, या मारुति सुजुकी कंपनी हो या एच पी सी एल हो, आई ओ सी एल हो, किसी कंपनी में जाते हैं तो उसके बारे में आप उसके वेबसाइट से या किसी पोर्ट से उसके बारे में पूरी जानकारी ले लीजिए कि उसका कहाँ कहाँ पर प्लांट है और वो कितना और हर एक उस पर कितने एम्प्लॉय काम, काम करते हैं, उसका हर प्रत्येक साल का टर्नओवर कितना है, वो ग्रोथ कर रही है या नीचे जा रही है, इसके बारे में पूरी जानकारी रखना। ये सभी देखना कि उसमें जो एम्प्लॉय हैं उनको उ, कितने सारे हैं और उनके साथ क्या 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 सैलरी या किस पोस्ट पर उसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन, ये भी याद रख सकते हैं। लेकिन आपको बेसिक जानकारी ये है कि कंपनी में क्या प्रोडक्शन होता है, कहाँ कहाँ पर प्रोडक्शन यूनिट है, ये सब ध्यान में रखना है। और ये सारी जानकारी आपको कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी। नीचे कमेंट करिएगा, उसके ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे, दे, दे देगा आपको कोई किस कंपनी आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न ये होता है कि आप यह कंपनी क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं। अधिकांशतः सवाल यही होता है कि, कि आप कंपनी ज्वाइन क्यों करना चाहते हैं, आखिर रीजन क्या है। तो ये तो आप पे डिपेंड करता है कि आप उस कंपनी को क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, लेकिन वहां पर आपको जवाब तो देना होगा। तो वहां पर आप दे सकते हैं कि कंपनी बहुत ही बड़ी कंपनी है और यहाँ पर मेरा करियर ग्रोथ भी होगा और और कंपनी के लिए हम बहुत ही अच्छे साबित भी होंगे, कंपनी के लिए भी कंपनी और ग्रोथ करे इसके लिए भी ज्वाइन करेंगे, और कंपनी बहुत ही बड़ी है जिससे मेरा भी करियर बेहतर होगा, इसलिए हम यहाँ ज्वाइन करना चाहते हैं। और इस तरह से आपको जवाब देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये होता है कि प्रश्न में कि आप कितनी सैलरी चाहते हैं। अधिकांशतः और कोई ऐसी जॉब है जिससे आपको फिक्स्ड रेट है तो वहां पर तो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन कई सारे जगहों में जहां पर फिक्स्ड रेट नहीं होते कि कितनी सैलरी आपको मिलेगी वो आप पर डिपेंड करेगा, तो वहां पर आपको सैलरी पूछा जाता है कि आखिर आपको आपको कितनी सैलरी चाहते हैं। तो वहां पर आपको सैलरी नहीं बताना है कि आपको कितनी सैलरी चाहिए, क्योंकि ये अच्छा नहीं होगा। वहां वो कहिए कि आप हमें बताइए कि कितनी सैलरी हमें प्राप्त होगी, तो ये ऐसे बताना है, नहीं कि आपने बता देना है कि हमको इतना चाहिए, दस हजार चाहिए, बीस हजार चाहिए, ऐसा नहीं बताना है। उनसे ही पूछ लेना है कि आप हमें कितना सैलरी प्रोवाइड करेंगे, ये सही रहेगा। बाकी आप उनसे ये नहीं कहे कि हमको कितना सैलरी चाहिए, ठीक है। और उधर से आपको बताएंगे और आपको सुटेबल होंगे तो उसके लिए जॉब के लिए रहिएगा, या नहीं भी और फ्रेशर है तो आपकी जितनी भी सैलरी के लिए बोलेंगे तो आप हाँ ही में बोलिएगा, आपको आने वाले दिनों में उस सैलरी जो है ग्रोथ कर जाती है और बड़ी बड़ी कंपनी जाते हैं या कहीं इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो ठीक है। और सैलरी लेकिन आपको बतानी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि कंपनी आपको क्यों ले, क्योंकि कंपनी में बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं जो आप वहां पे जाते हैं इंटरव्यू के लिए, तो आपको ही कंपनी क्यों ले, ऐसा क्या है? तो उसके लिए आपको बताना होगा कि कंपनी में अगर आप रहते हैं तो कंपनी का ग्रोथ होगा, हम ईमानदारी से लगन से कार्य करते हैं और हमें कमियां बहुत ही कम है, कमियां तो सब में होती है, लेकिन कहिए कि हम टाइम से आप कंपनी के लिए पहुंचेंगे, कंपनी की ग्रोथ के लिए कार्य करेंगे, कंपनी की जैसा भी हालत होगी हम उसके साथ खड़े रहेंगे। तो और इस तरह से आपको जवाब देना है। और वैसे भी आपने सबसे पहले बता भी दिया था अपने बारे में परिचय में कि मैं एक मेहनती व्यक्ति हूँ और मैं भी कोई मैं कोई भी काम पूरी ईमानदारी से करता हूँ। इसी में उसका जवाब भी है कि मैं बहुत ही मेहनती हूँ और मैं ईमानदारी और लगन के साथ काम करूंगा, कंपनी को ग्रोथ में के लिए बहुत ही अच्छा साबित होऊंगा, ऐसा आपको जवाब बताना है। तो ठीक है, तो इससे सिंपल सा आपको ये बताया कि कंपनी के ग्रोथ के लिए मैं बहुत ही अच्छा साबित होऊंगा और मैं बहुत ही ईमानदारी ईमानदार व्यक्ति हूँ, जिससे कंपनी को मुझसे किसी प्रकार का नुकसान नहीं होगा। तो ठीक है, इस तरह जवाब बताना है। नेक्स्ट सवाल ये आता है कि संस्थान में क्या आप किसी को जानते हैं? ये प्रश्न पूछे अभी जाते हैं कंपनी में कि क्या अगर ये रूल है कि और कोई व्यक्ति किसी को जानता है तो वो वहां पे नहीं रखा जाता है। तो वहां पर आपको ये बता देना है कि नहीं, हम संस्थान में किसी को नहीं जानते। शायद आपने आप किसी को जानते भी हो तब पर भी आपको वहां पर बताना है कि नहीं, हम किसी को नहीं जानते हैं, ठीक है।
और बहुत सारे ऐसी कंपनी होती है कि अगर आप वहाँ पे जो पहले से व्यक्ति हैं और उनके कंसल्ट से आप जा रहे हैं तो वो आपको नहीं रखा जाता है। और बहुत सारे ऐसी कंपनी होती है जो किसी कंसल्ट से जाते हैं तभी वहाँ पे रखा जाता है। तो कंपनी के बारे में एक बार ये जानकारी हासिल कर लीजिएगा कि क्या कंपनी क्या जान पहचान के लोगों को रखती है या नहीं रखती है, तो उसके बाद इसका सवाल का जवाब डिसाइड होगा, लेकिन उसके बारे में जानकारी हासिल करना होगा। और ये सभी प्रश्नों के जवाब देते हैं तो ये तो बेसिक क्वेश्चन हुए। आने वाले दिनों में पार्ट टू पार्ट थ्री में आपको टेक्निकल क्वेश्चन हम प्रोवाइड कर दें कि किस ट्रेड क्या है, तो ट्रेड वाइज किस तरह प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। अभी इस वीडियो में बस इतना ही, और उम्मीद करते हैं आपके इंटरव्यू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहा होगा, और इसको आपको तैयारी कर लीजिए इंटरव्यू देने के पहले, जाने के पहले, जिससे आपको इंटरव्यू बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आज का वीडियो हेल्पफुल हुआ तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि वो भी अपना इंटरव्यू देने जाने के पहले इसकी जानकारी ले लें और वो भी अपना इंटरव्यू अच्छे से क्रैक करके अच्छा सा जॉब प्राप्त करें। नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चैनल पे ITI संबंधित सारे अपडेट, सारी जानकारी, सारी वैकेंसी, सारी अप्रेंटिस आपको समय समय पे मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।